जैश्री राम भक्तों आज हम सुनेंगे वट पूर्णिमा की पौरानिक कथा हिंदू धर्म में वट पूर्णिमा का वरत हर साल जेश्ट माह के शुकल पक्ष की पूर्णिमा तिथी को किया जाता है इस वरत को केवल महिलाएं अपने पती की लंबी आयू के लिए रखती है और जीवन में सुक्समरिधी का कामना करती है पश्चिम भारत में यहां वरत जेश्ट पूर्णिमा के दिन रखा जाता है और उत्तरी भारत में जेश्ट अमावस्या को वट सावित्री वरत रखा जाता है इस विशेश दिन पर वट वरिक्ष के साथ साथ बेल के पेड़ की पूजा करना भी शुब माना जाता है मान्यता है कि वट वरिक्ष में तृदेव ब्रहमा, विश्णू और महेश का वास होता है इसलिए इसकी पूजा की जाए तो तीनों देवों की एक साथ कृपा बर्सती है भद्र देश के एक राजा थे जिनका नाम अश्वप्ती था भद्र देश के राजा अश्वप्ती के कोई संतान न थी उन्होंने संतान की प्राप्ती के लिए मंत्रोचारण के साथ प्रतिदिन एक लाख आहुतिया दी अठारा वर्षों तक यह क्रम जारी रहा इसके बाद सावित्री देवी ने प्रकट होकर वर्दिया की राजन तुझे एक तेजस्वी कन्या पैदा होगी सावित्री देवी की कृपा से जन्म लेने के कारण से कन्या का नाम सावित्री रखा गया कन्या बड़ी होकर बेहद रूपवान हुई योग्यवर न मिलने की वज़ा से सावित्री के पिता दुहकी थे उन्होंने कन्या को स्वयमवर तलाश ने भेजा सावित्री तपोवन में भटकने लगी वहां साल्व देश के राजा द्यूमत्सन रहते थे क्योंकि उनका राज्य किसी ने छीन लिया था उनके पुत्र सत्यवान को देखकर सावित्री ने पती के रूप में उनका वरण किया रिशिराज नारत को जब यहाँ बात पता चली तो वह राजा अश्वप्ती के पास पहुँचे और कहा की है राजन या क्या कर रही हैं आप सत्यवान गुडवान है धर्मात्मा है और बल्वान भी है पर उसकी आयू बहुत छोटी है वह अलपायू है एक वर्ष के बाद ही उसकी मृत्यू हो जाएगी रिशिराज नारत की बात सुनकर राजा अश्वप्ती घोर चिंता में डूब गए सावित्री ने उनसे कारण पूछा तो राजा ने कहा पुत्री तुमने जिस राजकुमार को अपने वर के रूप में चुना है वह अलपायू है तुम्हें किसी और को अपना जीवन साथी बनाना चाहिए इस पर सावित्री ने कहा कि पिताजी आर्य कन्याएं अपने पती का एक बार ही वरन करती हैं राजा एक बार ही आग्या देता है और पंदित एक बार ही प्रतिग्या करते हैं और कन्यादान भी एक ही बार किया जाता है सावित्री हट करने लगी और बोली मैं सत्यवान से ही विवा करूंगी राजा अश्वप्ती ने सावित्री का विवा सत्यवान से कर दिया सावित्री अपने ससुराल पहुचते ही साससुर की सेवा करने लगी समय बीटता चला गया नारद मुनी ने सावित्री को पहले ही सत्यवान की मृत्यू के दिन के बारे में बता दिया था वह दिन जैसे जैसे करीब आने लगा, सावित्री अधीर होने लगी उन्होंने तीन दिन पहले से ही उपवास शुरू कर दिया नारद मुनी द्वारा कथित निश्चित तिथी पर पित्रों का पूजन किया. हर दिन की तरह सत्यवान उस दिन भी लकडी काटने जंगल चले गए साथ में सावित्री भी गई. जंगल में पहुचकर सत्यवान लकडी काटने के लिए एक पेड पर चड़ गए. तभी उसके स सत्यवान का सिर सहलाने लगी. तभी वहां यम्राज आते दिखे. यम्राज अपने साथ सत्यवान को ले जाने लगे. सावित्री भी उनके पीछे पीछे चल पड़ी. यम्राज ने सावित्री को समझाने की कोशिश की की यहीं विधी का विधान है. लेकिन सावित्री नहीं सावित्री की निष्ठा और पती परायंता को देख कर यम्राज ने सावित्री से कहा कि है देवी, तुम धन्य हो, तुम मुझसे कोई भी वर्दान मांगो. सावित्री ने कहा कि मेरे साससुर वनवासी और अंधे हैं, उन्हें आप दिव्य जोती प्रदान करें. यम्राज ने कहा ऐसा ही होगा, जाओ अब लोट जाओ. लेकिन सावित्री अपने पती सत्यवान के पीछे-पीछे चलती रही. यम्राज ने कहा देवी, तुम वापस जाओ. सावित्री ने कहा भगवन मुझे अपने पती देव के पीछे-पीछे चलने में कोई परेशानी नहीं है. पती के पीछे चलना मेरा कर्तव्य है. यह सु कर उन्होंने फिर से उसे एक और वर मांगने के लिए कहा, सावित्री बोली हमारे ससुर का राज्य छिन गया है, उसे पुन वापस दिला दे, यम्राज ने सावित्री को यह वर्दान भी दे दिया और कहा अब तुम लोट जाओ, लेकिन सावित्री पीछे पीछे चलती रही, यम्राज ने सावित्री को तीसरा वर्दान मांगने को कहा, इस पर सावित्री ने एक सौ संतानों और सौभाग्य का वर्दान मांगा, यम्राज ने इसका वर्दान भी सावित्री को दे दिया, सावित्री ने यम्राज से कहा कि प्रभू मैं एक पतिवरता पत्नी हूँ और आपने मुझे पुत्रवती होने का आशीरवाद दिया है यह सुनकर यम्राज को सत्यवान के प्राण छोड़ने पड़े यम्राज अंतध्यान हो गए और सावित्री उसी वट व्रिक्ष के पास आगई जहां उसके पती का मृत शरीर पड़ा था सत्यवान जीवन्त हो गया और दोनों खुशी खुशी अपने राज्य की ओर चल पड़े दोनों जब घर पहुँचे तो देखा की माता पिता को दिव्य जोती प्राप्थ हो गई है इस प्रकार सावित्री सत्यवान चिरकाल तक राज्य सुख भोगते रहे जैश्री गनेश आप सभी को वट पुर्णे मा की हार्दिक शुबकाम नाए